दोस्तों, आज की इस वीडियो में ना मैं आपको ऐसे तीन प्रकार के काम बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, ऐसे तीन प्रकार के काम मैं आपको बताने वाला हूँ जो वेरी मच इंपॉर्टेंट है। और अगर आप ये तीन काम अपनी औरत के लिए करोगे ना दोस्तों, तो मैं माँ कसम लेकर, भगवान कसम लेकर आपको यहाँ पर गारंटी दे सकता हूँ कि वो औरत ना ज़िंदगी भर आपके पास ही रहेगी। वो औरत ना ज़िंदगी में कभी भी आपको छोड़ के जाने का इरादा अपने दिल में भी बिल्कुल भी नहीं लाएगी। मतलब वो औरत ना जैसे पतिव्रता औरत होती है वैसे आपके साथ ज़िंदगी भर एकनिष्ठ रहेगी और आप जो उसे बोलोगे ना वो काम करने के लिए वो खुशी-खुशी तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों इतने इंपॉर्टेंट तीन काम होते हैं। दोस्तों वही तीन काम मैं आज आपको बताने वाला हूँ और अगर आप इन्हें करते हो तो आपकी ज़िंदगी दोस्तों स्वर्ग से भी ज़्यादा अच्छी हो सकती है। दोस्तों बिना समय वेस्ट करे मैं अभी वीडियो को शुरुआत करता हूँ, पर वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप दोस्तों पूरा देखें, क्योंकि अगर आप आधा अधूरा वीडियो देखोगे ना तो इसका कुछ भी फ़ायदा नहीं होने वाला। तो वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। दोस्तों देखो, चाहे औरत हो या फिर कोई भी लड़की हो, उसके लिए अगर आप ये तीन काम करते हो तो औरत ना आपकी मुट्ठी में आ सकती है। नंबर एक का जो काम है और उसको कौन सा है कि उस औरत को या फिर उस लड़की को कभी भी पैसों की तंगी महसूस नहीं होने देना। क्या बोला मैंने? पैसों की तंगी महसूस नहीं होने देना। दोस्तों देखो, अगर आपकी ज़िंदगी में कोई औरत है, लड़की है, तो वो औरत ना आपके ऊपर अपेक्षा करती है कि आप ना उसे वो चीज़ दे दे जिस चीज़ की उसकी ज़रूरत है। दोस्तों बहुत सारी औरतों की ना ज़रूरत मतलब अलग-अलग होती है कि कुछ-कुछ जो औरतें होती है तो उनको अच्छी साड़ी खरीदनी होती है, अच्छी मतलब ज्वेलरी उनको खरीदनी होती है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो वो जो बोलेगी उस चीज़ को आपको उसको खरीद कर देना पड़ेगा। मतलब घुमा फिरा के आपको ना उसको कभी भी पैसों की तंगी बिल्कुल भी महसूस नहीं करने देनी चाहिए कि मेरे पास पैसा नहीं है तो इस चीज़ को नहीं खरीद सकती। तो दोस्तों ऐसा अगर आप करोगे ना तो वो औरत ना ज़िंदगी भर आपके साथ रहेगी दोस्तों। तो सबसे पहला पॉइंट दोस्तों ये रहा। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरा पॉइंट है और उसको कौन सा है कि उस औरत को ना कभी भी ज़िंदगी में अकेलापन महसूस नहीं होने देना। दोस्तों देखो, अगर आपकी ज़िंदगी में कोई औरत है, लड़की है, आपने शादी की हुई है, तो वो औरत ना अपने पूरे फैमिली को छोड़ के आपके पास आ गई है और आपके ऊपर उसकी अपेक्षा है कि आप उसे कभी भी अकेला बिल्कुल भी मतलब पढ़ने नहीं दोगे। दोस्तों बहुत सारे पुरुष ना शादी होने के कुछ महीने औरत से एकदम चिपके रहते हैं, पर कुछ महीने होने के बाद ना वो औरत से दूर रहते हैं, मतलब अपना ऑफिस का काम, कंपनी का काम, जॉब एक्सेट्रा एक्सेट्रा। पर दोस्तों आपको एक गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको ना दोस्तों औरत को भी टाइम देना है, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्यार करना है, उसको कभी भी अकेलापन महसूस नहीं होने देना है, क्योंकि जिस दिन अगर आपने उसको अकेलापन महसूस होने दिया, जिस दिन उसको ऐसा लगा कि मेरा पति होने के बावजूद मुझे अकेला अकेला लगता है, तो वो औरत ना दोस्तों किसी दूसरे पुरुष की खोज दोस्तों करेगी। और दोस्तों कोई भी पुरुष अगर उसको अकेला मतलब लगता है, चाहे वो पुरुष हो औरत हो कोई भी हो, वो औरत या फिर पुरुष किसी दूसरे पुरुष की या फिर किसी इंसान की खोज करता है दोस्तों, क्योंकि उसको किसी भी इंसान को अकेलापन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और आपको भी अच्छा नहीं लगता होगा। तो ये नंबर दो का पॉइंट हुआ। और उसके बाद दोस्तों जो नंबर थ्री पॉइंट है और उसका कौन सा है कि उसको कभी भी ना शारीरिक संतुष्टि में कमी बिल्कुल भी महसूस मत होने दो। क्या बोला मैंने? उसको कभी भी शारीरिक संतुष्टि में कमी महसूस नहीं होने दो। दोस्तों बहुत सारे पुरुष ना औरत पटने के बाद ना उसके साथ कुछ महीने एकदम ज़्यादा घपाघप करते हैं, पर कुछ महीने होने के बाद ना वो औरत से मुंह घुमा लेते हैं। मतलब औरत भी अगर उन्हें ऐसा बोलेगी कि आज ना मतलब मुझे बहुत ज़्यादा मूड हो रहा है, क्या हम दोनों वो वाला काम कर सकते हैं क्या, तो पुरुष ना उसको मतलब एकदम ऐसा बोलता है कि आज मैं बहुत ज़्यादा थका हूँ, मतलब वो पुरुष ना उस औरत को ना बोलता है। पर दोस्तों आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप औरत की शारीरिक संतुष्टि पूरी कर दोगे तो वो औरत ना ज़िंदगी भर आपके दोस्तों गुलाम बनती रहेगी। अगर आपने दोस्तों उसको शारीरिक संतुष्टि में कमी आने दी तो वो औरत ना दोस्तों दूसरे पुरुष की खोज दोस्तों एक सौ एक टक्का करेगी, क्योंकि हर औरत को ऐसा लगता है कि शादी होने के बाद मुझे शारीरिक संतुष्टि भरपूर मिले, मतलब हर औरत का ये सपना होता है। दोस्तों इसे आप दोस्तों ज़िंदगी भर ध्यान में रखो। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप जो मैंने आपको बताया वो आपको सब कुछ समझ आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।